हर लड़ाई जीत कर दिखाऊँगी, मैं देश की बेटी हूँ, अग्नि में जलकर भी जी जाऊँगी। तो सत्ता के रसुखदार के मुँह पर थूका है इस देश की बेटियों ने।
ये दिन देखने के लिए मेडल लेके आए थे क्या देश के लिए? यही दिन देखने के लिए लेके आए थे क्या? मैं पूछ रही हूँ, सबसे पूछ रही हूँ।
वो सत्ताधारी जिनको लगता था कि पैसा, पावर, अहंकार हमारा घमंड सबसे ताकतवर चीज़ है, उनको धूल चटाया है इस बेटी ने, विनेश फोगाट। तो भारत के लिए एक इतिहास लिखती है कि ओलंपिक में सेमीफाइनल जीतने वाली पहली खिलाड़ी बनी और फाइनल में जगह बनाई। लेकिन दुर्भाग्य कि हमारे देश के 145 करोड़ जनता के साथ आज वो सपना जो आज 7 अगस्त था और आज जो हम सपना देख रहे थे कि एक मेडल जीत कर तो ज़रूर लाएगी, चाहे वो विजेता बने या उप विजेता बने। और फिर वो पल का भी इंतज़ार था कि वो लोग जो इन बेटी को रोड पर घसीटते देखकर खुश थे, कुछ ही दिन पहले जंतर मंतर पर आंदोलन हो रहा था, तो क्या वो फिर फ़ोन कर कर बधाई देंगे? कहेंगे कि विनेश तुम हमारी देश की बेटी हो और तुझ पर हमें गर्व है। क्या वो दुशासन के पक्ष में ही रहेंगे या इस बार बेटी को सच में जाकर बधाई देते? लेकिन दोस्तों उस पर भी पानी फिर गया है। हो सकता है कि राजनीति साजिश हो। सेमीफाइनल से पहले चूँकि 50 केजी वेट वाला यह कुश्ती था जिसमें पहलवान का वज़न 50 केजी रहना चाहिए था, सेमीफाइनल में दो केजी वेट ज़्यादा था तो दो केजी कम कर लिया गया। इनके साथ ही खिलाड़ी, सहयोगी और पूरी टीम होती है खिलाड़ियों के साथ, उनके कोच, तो सबने मिलकर दो केजी वेट कम किया था और 50 केजी का जो वेट वाले खिलाड़ी लड़ते हैं उसमें विनेश ने सेमीफाइनल में पांच ज़ीरो से जीतकर और क्यूबा के खिलाड़ी को हराकर और फाइनल में अपना जगह बना लिया। लेकिन बताया यह जा रहा है कि आज वो फाइनल नहीं खेल पाएगी। सेमीफाइनल जीतने के बाद फाइनल में डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। काहे जानते हैं? काहे कि बताया जा रहा है कि 100 ग्राम वज़न ज़्यादा हो गया। अब जरा सोच के देखिए, क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि कहीं जब अपनी अस्मिता को, अपनी इज़्ज़त की लड़ाई लड़ने के लिए सौ सौ दिन तक जंतर मंतर पर धरना देती है और साथ साथ महिला पहलवान आरोप लगाती है किसके ऊपर? कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के ऊपर, और दिल्ली पुलिस एफआईआर तक नोट नहीं करती है। जब यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचता है तो सुप्रीम कोर्ट जब फटकार लगाती है दिल्ली पुलिस को, तब आनन फानन में एक कमेटी गठित करके बाद में एफआईआर होता है। जरा सोच के देखिए कि सत्ता के नशे में कैसे लोग चूर होते हैं और कैसे आराम से और आसानी से बच जाते हैं। और इन लड़कियों को ना जाने क्या क्या लोगों ने कहा।
और बड़े बड़े नेताओं ने, ऐसे ऐसे व्यक्तियों ने कहा जिससे आप उम्मीद नहीं कर सकते थे। कई सारी टिप्पणियां इन लड़कियों के ऊपर हुआ, उस लड़कियों के ऊपर जो देश के लिए खेलती है और देश के सिर्फ वो सात लड़कियां नाम रोशन अपने लिए नहीं करती है, वो पूरे देश के लड़कियों को संबोधित करती है दुनिया के सामने में कि हम भारत के शेरनी ऐसे होते हैं। उनको भी ऐसे ऐसे प्रताड़ना से गुजरना पड़ा, ऐसी ऐसी मानसिक लड़ाई लड़नी पड़ी, जहां पर उन्होंने आरोप लगाया, सात सात लड़कियों ने आरोप लगाया था कि यौन शोषण के लिए जबरदस्ती मुझे मजबूर किया जा रहा है, और फिर भी जांच नहीं हुई थी। आज जब ये फाइनल में पहुंचने वाली, पहुंच चुकी थी, आज ये सात अगस्त को पूरा देश वो मैच को देखता जहां हमारी शेरनी को दहाड़ते हुए और ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतकर इस देश के लिए लाकर और इस देश का सीना चौड़ा करने के लिए और गर्व से गर्दन उठाकर पूरी दुनिया के सामने यह दिखाने के लिए कि भाई हम भारत की शेरनी हैं, हमें कम मत आंकना। पर यह मंजूर शायद नहीं हुआ होगा बहुत लोगों को। आपको क्या लगता है, आप तो जरूर लिखिएगा कमेंट में। मुझे तो लगता है कि ये 100 ग्राम वजन का एक बहाना हो सकता है और हम 145 करोड़ जनता के साथ जो उम्मीद हम देख रहे थे, जो सपने देख रहे थे इन खुली आंखों से कि आज हम वो देखते और गर्वान्वित महसूस करते, वो सपनों पर पानी फेरना था। कहीं ऐसा तो नहीं उन्हें लग रहा था कि भाई मैं किस मुंह से आज बधाई दूंगा, मैं कैसे बोल पाऊंगा कि यह शेरनी है इस देश की, मैं कैसे बोल पाऊंगा कि अपने जगह बिल्कुल सत्य है और सच में यह शेरनी है, ये लड़ने वाली है, तमाम बुराइयों से लड़कर वहां तक पहुंची है। शायद बहुत लोगों को पसंद नहीं आया होगा। आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि आज हमारी देश की बेटी फाइनल मैच नहीं खेलेगी फाइनल में पहुंचने के बाद भी। बाकी कोई बात नहीं, ये पूरा देश जान चुका है विनेश फोगाट और आपके पूरे साथी टीम जान चुका है ये देश कि आप लड़ने वाली हो, आप हारने वाली नहीं हो। आपके अंदर जो जिद है उसने साबित किया है कि इतनी परेशानियों से गुजरने के बाद भी आपने अपने देश का झंडा गाड़ा है और देश का सीना चौड़ा किया है। मैं आपको सैल्यूट करता हूं और आप इस देश के तमाम बेटियों का प्रतिनिधित्व करते हैं, इसके लिए हमेशा इस देश के हर व्यक्ति आपका ऋणी रहेगा।
ना जाने ये सोने की चिड़िया कहे जाने वाले देश, हमारा भारत, इस मिट्टी में कितनी ताकत है कि आपके जैसे कितने झांसी की रानी पैदा हुई है इस धरती पर। और आपने आज भी वो साबित किया है कि हमारी झांसी की रानियां जो है कम नहीं हुई है हमारे देश में। मैं आपको प्रणाम करता हूं, बारंबार प्रणाम करता हूं। मैं आपको सैल्यूट करता हूं, आपके जज्बे को, आपके उस फैमिली को, आपके उस साथी को जो आपके उस बुरे वक्त में भी आपके साथ खड़े थे और आपने तमाम लड़ाइयां लड़ी और सारी चुनौतियों के बावजूद भी आज खुद को आपने साबित किया है इस पूरे देश के सामने। यह राजनीति षड्यंत्र है, हो सकता है, मुझे तो यही लगता है, कैसे कोई अपने मुंह से आपको आज बधाई देता। आप उस मुकाम पर चली गई थी, किस मुंह से वो बधाई देता और कैसे देता? वो बधाई देता तो भी उसके मुंह पर तमाचा लगता और बधाई नहीं देता तो ऐसे भी तमाचा था। कहीं ये साजिश तो नहीं है? दोस्तों आप क्या सोचते हैं कमेंट में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।